Hello students, good morning everyone. पिछली वीडियो में हमने एम Gopalakrishna Adiga की life history and his works उसके बारे में स्टडी की। इस वीडियो में हम जो उनकी कविता जो बीए पार्ट थर्ड ईयर में है, डू समथिंग ब्रदर, इसके बारे में हम स्टडी करेंगे। इस पूरी कविता को हम वर्ड बाय वर्ड हिंदी में ट्रांसलेशन करेंगे। डू समथिंग ब्रदर, जैसा कि इसका टाइटल है कि भाई कुछ ना कुछ करिए। इसमें जो कवि है वो पाठक को आदेश देता है कि आप हर समय कुछ ना कुछ, यहाँ पर जो कवि है पाठक को विध्वंसकारी कार्य करने के लिए प्रेरित करता है कि आपको कुछ ना कुछ करते रहना है। तो स्टूडेंट्स, हम इस कविता को शुरू करते हैं। Do something brother, keep doing something, anything, you mustn't be idle, pull out this plant, nip this little leaf, crush that flower, there is grass, run your brand through it. कवि पाठक से कहता है कि कुछ ना कुछ करते रहना है आपको, भाई कुछ कीजिए, कुछ करते रहना है। कीप डूइंग समथिंग, कुछ ना कुछ करते रहना है। एनीथिंग, कुछ भी, मतलब कुछ ना कुछ कीजिए। You must not be idle, आपको निरर्थक नहीं बैठना है, खाली नहीं बैठना है, क्योंकि कार्य करता करते रहना ही जीवन है। और यदि हम कार्य नहीं करते हैं, निठल्ले बैठे रहते हैं, तो वो मृत्यु के समान है। इसलिए कुछ ना कुछ करते रहिए। पुल आउट, खींच दीजिए। दिस प्लांट, इन पौधों को, जो ये पौधे लग रहे हैं इनको इनको खींच लीजिए। निप दिस लिटिल लीफ, जो पत्तियां हैं उनकी जो निप, जो आगे की जो कोपल होती है उसको तोड़ दीजिए। निप में यहाँ पर तोड़ना। क्रश दैट फ्लावर, उस फूल को कुचल दीजिए। क्रश माने कुचलना। Run your brand through it, there is grass, और घास में क्या लगा दीजिए, आग लगा दीजिए।
बर्न it like Lanka, कि आप घास को इस तरीके से आग लगा दीजिए जिस तरीके से हनुमान जी ने किसमें आग लगाई, लंका में आग लगाई, उस तरीके से आप इसमें क्या लगा दीजिए, आग लगा दीजिए। दी बटरफ्लाइज, पैरट्स, स्पैरोज, जो सॉरी टिनी बटरफ्लाइज, जो छोटी छोटी तितलियाँ हैं, पैरट्स तोते हैं, स्पैरोज गोरैया हैं, चेस देम उनका पीछा करो, कैच देम उनको पकड़ो, प्लक दियर विंग्स और उनके पंखों को खरोंच लो, निकाल दो, तोड़ दो, पुल आउट दियर फर, उनकी जो फर जो पंख है उनको निकाल लो, फर एंड फीदर दोनों का सेम अर्थ। They are in the garden jasmine and bananas gold grow for your wild elephant feet. और फिर बगीचे में जो जैस्माइन, जो चमेली के फूल खिल रहे हैं और जो बनाना के जो पेड़ हैं, उन सभी को आप उस तरीके से कुचल दीजिए जिस तरीके से जंगल, जंगली जो हाथी होता है किनको कुचल देता है, फूलों को और केलों को जिस तरीके से कुचल देता है, आप भी उसी तरीके से ये जो पक्षी है इनके पंखों को कुचल दीजिए। All over the walls virility master switches. कभी यहाँ पर मानव को बोल रहा है कि ऑल ओवर the walls, कि आप क्या हो, पुरुष हो, और पुरुष जैसी पुरुषोचित आप क्या कीजिए, काम कीजिए। ऑल ओवर the walls, आप हर जगह, हर संसार, मास्टर स्विचेस जो आपके पुरुषोचित जो मास्टर स्विच हैं, फॉर your fingers, वो आपकी उंगली में है, अर्थात पूरी पृथ्वी आपके नियंत्रण में है, कंट्रोल में है। इसी तरीके से पुरुषोचित कीजिए, क्या कीजिए, कार्य कीजिए। क्लोज your eyes, अपनी आँखें बंद करो, and pull down twenty of them, और उनमें से बीसों को निकाल दो। अर्थात यहाँ पर पृथ्वी कहना चाह, कभी कहना चाह रहा है कि पृथ्वी, अर्थ, वाटर, पानी और स्काई, आकाश, they are all your geese with golden eggs, ये सभी तुम्हारे लिए किसके समान है, उस मुर्गी के समान है जो क्या देती थी, सोने के अंडे देती थी, और उसको क्या कर दिया था, उसको इसलिए मार दिया गया था सभी अंडों को एक, एक ही बार में प्राप्त करने के लिए। तो कभी यहाँ पर कहना चाह रहा है आप भी उसी तरीके से कि जिस तरीके से सारे अंडों को प्राप्त करने के लिए उस मुर्गी को मार दिया गया, उसी तरीके से आप पृथ्वी का, पानी का और आकाश का एक साथ धोवन कर लीजिए, अर्थात आप एक ही झटके में इन सभी को क्या कर दीजिए, नष्ट कर दीजिए।
Gouge them out, slash them, जैसा कि उसको काट दिया गया था, मार दिया गया था। Do or die the way, आप अपना एक ही रास्ता अपना लो, या तो काम करना है या मरना है। Disaster are the test for your genius galloping dance. इस रास्ते में आपको क्या आ सकती है? विपदाएं आ सकती हैं, डिसास्टर्स आ सकती हैं। फॉर your genius galloping dance, और जो तुम्हारी प्रतिभा है उसके बीच में जो भी आप कुछ कर रहे हो, something must crash every minute, इसलिए हर मिनट कुछ ना कुछ कुचला जाना चाहिए। Brother act at once, do something, इसलिए भाई कुछ ना कुछ कीजिए, कुछ कीजिए। दो यद्यपि वेट्स एंड मीजर, यद्यपि जो वजन और जो मात्रा है, are all for the past, ये तो सभी भूतकाल से संबंध रखती थी। For the undying ghostly treasure of the dead, ये तो मृत लोगों का क्या था? खजाना था। अर्थात ये सारी बातें किसकी थी? भूतकाल की थी। There is the forest, आगे फिर कभी कहना चाह रहा है कि जंगल है। Cut it clean the stump, इसको पूरे को काट दो और इसको किसमें तब्दील कर दो? जो स्टंप, जो डंठल होता है उसके रूप में उसको तब्दील कर दो। Slit it for your buntings, और इसको चीर दो, इसकी जो शाखाएं बंटिंग्स हैं, जो टहनियाँ, इनको चीर दो। और क्योंकि तुम्हारे पास क्या है? You have the x, तुम्हारे पास कुल्हाड़ी है, सिकल दराती है, सौ आर आरी है, एंड the knife और चाकू है। आपके पास सारे औजार हैं, आप उनका प्रयोग करते हुए इन जंगलों को न-, नष्ट कर दीजिए। Go harvest all the world, और आप पूरे खेत, पूरे संसार में हार्वेस्ट कीजिए, खेती कीजिए। With the flourish of your hands, जो किससे फू-, फली फूलेगी? आपके हाथों से। But your meet winters mist, लेकिन आपको रास्ते में क्या मिलेगी? कुछ बाधाएं मिलेंगी, जिस तरीके से मिस्ट कुहासा मिलेगा, वॉल ऑफ फोक्स धुंध मिलेगी, wall that line the space between face and face, और क्या मिलेंगी? दीवारें मिलेंगी जो आपके स-, आमने सामने होंगी, face to face, and the roads that sigh the bricks in two under your eyes, आपको रोड भी ऐसे मिलेंगे जो दो दिशाओं में विभाजित होंगे। अंडर your eyes, तुम्हारी नज़रों के सामने एक कपल ऑफ माउंटेन्स, कुछ पर्वत चोटियाँ मिलेंगी। That rear their hoods and lower upon your head, जो क्या करेंगी? जो तुम्हारे सिर के पीछे होंगी और कुछ क्या होंगी? लोअर अपॉन your head, तुम्हारे सिर के सामने, अर्थात आपको ये सारी विघ्न बाधाएं पैदा करेंगी। और लाइटिंग विंड्स फ्रॉम सायरन्स, और आपको क्या दिखाई देंगे, सुनाई देंगे? सायरन सुनाई देंगे, जो आधे मनुष्य के होते हैं, आधे क्या होते हैं, स्त्री के होते हैं, उस तरीके के सायरन सुनाई देंगे। That sings in every tree, प्रत्येक पेड़ से, प्रत्येक पेड़ से आपको इस तरीके से सुनाई देगा।
तो यहाँ पर and lower upon your heads and lighting wings from sirens, आपको सायरन्स सुनाई देंगे। That sing in every tree, प्रत्येक पेड़ से। Do they plunge you into anxiety, जो आपको किसमें डाल देंगे, चिंताओं में डाल देंगे। एंड डिलेमन्स ऑफ रीजन, और आपको जो सोचने समझने की शक्ति उसमें दुविधा पैदा कर देंगे। डिलेमास माने दुविधा पैदा करना। No no this won't do, you are a simple man and that is your horse sense. No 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 this won't do, आपको ऐसा कुछ नहीं करना है। You are a simple man, आप एक साधारण व्यक्ति हो। And that is your horse sense, आप में सामान्य सूझबूझ है। And the blinkers are your foot, और आपको क्या करना है, अपनी ही बुद्धि से, अपनी ही सूझबूझ से क्या करना है, काम करना है। Eat what comes to hand to hand, कभी कहना चाह रहा है कि आपके हाथ में जो भी कुछ आए उसको खा लीजिए। Crush what cut the hindering vines, और कुचल दीजिए उन छुपी हुई लताओं को। वाइन्स यहाँ पर लताएँ, हिंडरिंग वन छुपी हुई। मदर अर्थ हरसेल्फ, और यहाँ तक कि आप जो मातृभू जो भूमि है उसका भी आपको क्या करना है, दोहन करना है। तो कभी कहना चाहता है मदर अर्थ हर सेल्फ तो टायर्ड, की जो मातृभूमि है वो स्वयं भी थक चुकी है। Lies open to the sky, there is still flesh on her bone, और वो खुले आकाश में लेटी हुई है और अभी भी उसकी जो बोन, जो हड्डियाँ हैं उनमें क्या है, फ्लैश है, मांस है, मज्जा है। मेरो फॉर your hunger, और तुम्हारी जो हंगर, जो भूख है उसके लिए उसमें मेरो मज्जा है, मांस है अभी भी आपके लिए। कम कम ब्रदर, इसलिए भाई आइए आइए। Never forget that you are a man, कभी मत भूलो कि आप आदमी नहीं हो। अर्थात आपको हमेशा याद रखना है कि मैं एक आदमी हूँ और मैं जो पुरुषोचित जो वर्क कार्य होते हैं वो मैं कर सकता हूँ। Then there is the well of life, कभी कहना चाह रहा है कि तब वहाँ पर जीवन का कुआँ है। Rope the wheel and axle, आपके पास रस्सी है, आपके पास व्हील है और एक्सल है। आपको देखा होगा कि किस तरीके से पानी कुएँ से निकाला जाता है, कि चरखी होती है उस जो एक्सल में लगी हुई होती है और फिर रस्सी से खींचा जाता है। Pull out all the water, आप क्या कीजिए, उस कुएँ के पूरे पानी को खींच लीजिए।
Reach the last dryness of the rocks, जो चट्टानों में अंतिम जो बूंद तक जो पानी है उस सभी को निकाल लीजिए। Grope grope with the grappling iron V for victory. आपको क्या करना है कि आपको जिस तरीके से हुक होता है, ग्रैपलिंग आयरन जो हुक जो होता है, उससे आप क्या कीजिए, पूरे पानी को निकाल लीजिए। और ब्रदर आपके लिए तो वी जो है वो किसका सिंबल है, विजय का सिंबल है, विक्ट्री का सिंबल है। Reach for the ultimate world within, और आपको इस संसार के अंदर ही अंतिम बिंदु तक पहुंचना है। फाइंड, अब आपको क्या करना है, कभी फिर नेक्स्ट स्टेंजा में खड़ा है, फाइंड ढूंढ लीजिए गॉड्स ओन एरो, कि भगवान के उस एरो, एरो माने तीर, उस तीर को खोज लीजिए। एंड एम, और फिर इस तीर को खोजने के बाद आप निशाना साधिएगा। स्ट्रेट सीधा at the heart of God's own embryo world, किस में, हार्ट माने हृदय, जो भगवान का स्वयं का क्या है, भ्रूण वाला संसार है। अर्थात जिस तरीके से बच्चा पेट में पैदा होता है और उसे भगवान का रूप माना जाता है, तो कभी कहना चाह रहा है कि आप उस भगवान के उस तीर को खोज लीजिए और उस बच्चे को उस घर में ही क्या कर दीजिए, ख़त्म कर दीजिए। Straight at the heart of God's own embryo world, do something, इसलिए भाई आपको कुछ करना है, एनीथिंग कुछ भी करो, एनीथिंग ब्रदर। आइडल मैन, क्योंकि जो निरर्थक जो लोग होते हैं, are burden on the land, इस पृथ्वी पर क्या है, बाहर है। डू ब्रदर डू समथिंग, अरे भाई कुछ करो करो, keeping doing something all the time, हर समय कुछ ना कुछ करते रहिए। To lighten mother earth load, और इस तरीके से मातृभूमि के जो भार है उसको कम करते रहिए। दिस इज़ राइट, यही सब कुछ सत्य है, सही है। दिस इज़ नेचुरल, यही स्वाभाविक है। और this is one thing needful, और यही एक चीज़ है जो बड़ी ही क्या है, उपयोगी है। अर्थात इस कविता में कवि जो है वो पाठक को विध्वंसकारी काम करते रहने के लिए प्रेरित करता है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये कविता कंप्लीट होती है। आई होप कि आपको ये जो कविता डू समथिंग जो ब्रदर है लाइन टू लाइन आपको समझ में आ गई होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you very much.